अस्सलाम वालेकुम। चैप्टर नंबर सिक्स Prokaryotes और टॉपिक है हमारा 6.3 BACTERIA ECOLOGY AND DIVERSITY। Bacteria की इकोलॉजी और DIVERSITY के बारे में इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे। इकोलॉजी से मुराद बैक्टीरिया का एनवायरनमेंट से ताल्लुक़ या कब पैदा हुए और किस तरह से अपने फंक्शन सर अंजाम देते हैं, और DIVERSITY से मुराद इनकी टाइप्स हैं। ज़मीन आज से तकरीबन 4.5 बिलियन साल पहले वजूद में आई, यानी 4.5 बिलियन पहले यहाँ ज़मीन नाम के सैयारे का कोई वजूद नहीं था। ज़मीन पर इर्तिका के अमल ने ज़िंदगी को जन्म दिया और तरक्की का एक सिलसिला चल निकला जिसे हम एवोल्यूशन कहते हैं। सो, जब ज़मीन का इर्तिका हुआ तो तमाम माहौलियाती हालात या environmental conditions एक्चुअली किसी भी जानदार के लिए इतनी अच्छी नहीं थी कि वो वहाँ सरवाइव कर सके, क्योंकि ज़मीन का जो इब्तिदाई दर्जा हरारत था वो बहुत ज़्यादा था। यहाँ पर आतिश फिशां की सरगर्मियों की वजह से बनने वाली गैसें और, और डिफरेंट टाइप की एनवायरनमेंट की वजह से यहाँ पर oxygen तकरीबन बिल्कुल भी मौजूद नहीं थी, यानी मॉलिक्यूलर oxygen O2 बिल्कुल मौजूद नहीं थी। तो उस वक़्त तक तो बिल्कुल भी कोई भी किस्म की ज़िंदगी मौजूद नहीं थी। तो ज़मीन तो 4.5 बिलियन पहले वजूद में आ चुकी थी, लेकिन ज़मीन पर ज़िंदगी एक्चुअली 3.5 बिलियन साल पहले वजूद में आई और ज़िंदगी के वजूद में आने के बाद इर्तिका का एक सिलसिला चल निकला और ज़िंदगी की मुख्तलिफ़ शक्लें वजूद में आती चली गईं, जो कि आज हमें हमारी सूरत में और डिफरेंट एनिमल्स की सूरत में नज़र आ रही हैं। fossil record से हमें ये मालूम हुआ है कि बैक्टीरिया की मुख्तलिफ़ आबादियाँ मुख्तलिफ़ जियोलॉजिकल एरा में वजूद में आई, यानी पहले से लेकर और आज तक जो बैक्टीरिया हैं उनमें एडवांसमेंट का प्रोसेस चलता चला आ रहा है। तो जो बैक्टीरिया थे उनमें से बाद में कुछ ने माहौल और सूरज से हासिल करदा तवानाई के ज़रिए carbon dioxide को यूज़ कर किया और अपनी खुराक तैयार करना शुरू की। इन इब्तिदाई photosynthetic बैक्टीरिया ने मुस्तहकम माहौल पैदा करने में बड़ी मदद की और उसके बाद ज़मीन पर oxygen पैदा होने लगी, यानी वो बैक्टीरिया जो कि photosynthetic बैक्टीरिया थे, ज़ाहिर है फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के बाद oxygen खारिज हुई जो कि माहौल में जमा होने लगी और अब इस oxygen के जमा होने की वजह से अब ज़मीन पर एरोबिक लाइफ भी वजूद में आने लगी, क्योंकि एरोबिक लाइफ के वजूद में आने के लिए oxygen की ज़रूरत थी जो कि photosynthetic बैक्टीरिया ने पैदा की थी।
साथ ही साथ हमें इस बात के ज़बरदस्त सबूत मिले हैं कि इस वक्त जो सेलुलर ऑर्गेनेल माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट है, वो एक्चुअली कभी कदीम बैक्टीरियल सेल हुआ करते थे, यानी किसी दौर में वो ख़ुद एक अलग से ऑर्गेनिज्म हुआ करते थे। और इस चीज़ के जो शवाहिद या सबूत पेश किए हैं वो फॉसिल्स रिकॉर्ड के ज़रिए हमें मिलते हैं। और माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के अगर हम साख्त को भी देखें या इनके काम करने के तरीके को भी देखें तो हमें ये पता चलता है कि एक्चुअली ये सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल हैं। एक्चुअली एक रूसी माहिर नबातियात या बॉटनिस्ट कॉन्स्टेंटिन मेरिशकोस्की नामी साइंसदान ने या बॉटनिस्ट ने सबसे पहले थ्योरी ऑफ सिम्बायोजेनेसिस या एंडोसिम्बियोटिक थ्योरी का खाका पेश किया। और इस खाके के मुताबिक आज के यूकैरियोटिक सेल्स में कुछ ऑर्गेनेल्स किसी ज़माने के प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया हैं, यानी कि वही माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट की बात हो रही है। एक्चुअली लाखों साल के इर्तिकाई अमल से गुजरने के बाद क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया मज़ीद स्पेशलाइज्ड हो चुके हैं और अब वो खलिए से बाहर ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। जब अब उन्हें ज़िंदा रहने के लिए एक खलिए की ज़रूरत है। शायद इसी वजह से माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट बैक्टीरिया के सेल्स के साथ नुमाया मुमासिलत रखते हैं। बैक्टीरिया की तरह इनका अपना डीएनए होता है जो कि सेल के न्यूक्लियस में पाए जाने वाले डीएनए से अलग होता है, यानी छोटे साइज़ का होता है, बिल्कुल उसी साइज़ का जिस साइज़ का बैक्टीरियल डीएनए डीएनए जिस साइज़ का बैक्टीरिया का डीएनए होता है। और ये दोनों ऑर्गेनेल्स अपने डीएनए को अपने काम के लिए दरकार बहुत से प्रोटीन और एंजाइम बनाने के लिए यूज़ कर रहे होते हैं। साथ ही साथ इन दोनों के गिर्द पाई जाने वाली डबल मेम्ब्रेन भी इस बात का वाज़ेह सबूत है कि इन दोनों को एक्चुअली किसी दौर में किसी होस्ट सेल ने खाया था, यानी इंगल्फ किया था। इसी वजह से एक मेम्ब्रेन तो इनकी अपनी और एक उस होस्ट सेल की मेम्ब्रेन होगी। ये दोनों ऑर्गेनेल्स बैक्टीरिया की तरह रिप्रोड्यूस करते हैं और अपने डीएनए की नकल तैयार करते हैं और अपनी जो सेल डिवीज़न है उसकी हिदायत देते हैं। ये तमाम शवाहिद ये साबित करते हैं कि एक्चुअली माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट किसी ज़माने में प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया हुआ करते थे।